Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों आज आप लोगों के लिए मैं स्टॉक लेके आया हूं Tata Motors Ltd. आज इसके अंदर अभी भी आप एंट्री कर चुके हैं। आज के दिन के अंदर आप कौन से लेवल पे भी एंट्री कर चुके हैं मेरे कहने पे तो रुकिए दोस्तों, रुकिए। इसके अंदर 110 से लेके 140 तक लेवल बनने वाले हैं। मेरे अपने पिछले वीडियो में ही आप लोगों को एंट्री बता चुका था, वो एंट्री आप आज करें हो तो भी ठीक है, रुकिए। और इसके अंदर छोटा सा रिवर्सल आएगा, जो इसके अंदर अप मूवमेंट में जो रिकवरी देखने को नहीं मिली थी, ये डाउन ट्रेंड में ही रिकवरी लिया है। इसके लिए आप लोगों को मैं पहले वीडियो में ही समझा चुका था, यानी मेरे पिछले वीडियो में ही चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दिया था कि दोस्तों 110 लेवल अचीव हो गए हैं, इसके बाद इसके अंदर एंट्री मत करिए, स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ दिखेगा। 101, 102 या 98 के लेवल के नीचे भी आप इसके अंदर एंट्री कर सकते थे। बार बार बता रहा था। आज के दिन भी आप 102, 101 लेवल, 103 लेवल भी किधर भी, भी आप बाइंग करके रुके हो तो दोस्तों रुकिए। स्टॉक नीचे जाता हुआ देख के पैनिक मत होइए, क्योंकि इसके अंदर बहुत अच्छा ऑपरेटर्स गेम खेल रहे हैं। क्योंकि जो जो लोग इसके अंदर बाइंग कर रहे हैं, स्टॉक नीचे जाता हुआ देख के एग्जिट की सोच रहे हैं। दोस्तों आप एग्जिट का मत सोचिए। वो कैसे देखते हैं इसके अंदर डेवलपेबल क्वांटिटी में चेंजेस आ रहे हैं, तो देखिए N S E dot com में जाइए, जाके इसके अंदर टाटा मोटर सर्च करिए। टाटा मोटर सर्च करने के बाद उसके अंदर हिस्टोरिकल डाटा होता है, हिस्टोरिकल डाटा पे क्लिक करिए। उसके बाद उसके अंदर नीचे आप लोगों को सर्चिंग में बता देता है सेवन डेज़ का आप, आप डाटा देखना चाहते हैं, ट्वेंटी डेज़ का देखना चाहते हैं, मंथली, इक्वली कितना भी डाटा देखना चाहते हैं उसके अंदर आप लोगों को डाटा मिल जाएगा। उसके अंदर डिलीवरेबल क्वांटिटी और टर्नओवर पे फोकस करिए, आप लोगों को चेंजेस आराम से दिख जाएंगे दोस्तों। चलिए मैं वीडियो में आगे बढ़ जाता हूँ। मेरा पिछला वीडियो देख के आप लोग उसके अंदर जो मैं intraday tips दिया था डे ट्रेड करने के लिए, उसके दूसरे दिन वो सक्सेसफुली अचीव हो चुके हैं दोस्तों। अगर वो वीडियो देखे होंगे तो आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा। अगर आप नहीं देखे हो तो अभी भी एक बार जाइए दोस्तों, एक दो मिनट निकाल लीजिए, जाइए आप लोगों को प्रूफ के लिए आप जाइए और वीडियो देख लीजिए, उस पर पेपर वर्क करिए, उसके दूसरे दिन वो वाले टारगेट्स अचीव हुए नहीं हुए आपको खुद समझ में आ जाएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। मैं अपने पिछले वीडियो में ही आप लोगों को बता दिया था कि दोस्तों देखिए इसके अंदर रिवर्सल बनेगा, 103, 102, 101 लेवल बनेगा, किधर भी जा रहा है आप लोग इसके अंदर बाइंग कर लीजिए। देखिए आप 102 के नज़दीक 103 पे भी बाइंग कर रहे हैं तो आज के दिन आप 75 पैसा पे प्रॉफिट पे ही हुए होंगे। अब आपका एग्जिट होगा दोस्तों 110, इसके नीचे लेवल पे आप एग्जिट करने की मत सोचिए, स्टॉक नीचे जाता हुआ देख के, क्योंकि इसके अंदर अच्छा सा अच्छा बाइंग आने वाला है 110 से लेके 140 के नज़दीक से नज़दीक। पहले आप देखिए दोस्तों 110 जाएगा, रिवर्सल लेगा, जो आप लोगों को पता ही है, मैं वीडियोस फॉलो कर रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा। 120 को भी जाएगा, टारगेट अचीव करेगा, फिर से उसको 101, 105, 103 तक रिकवरी लेगा, फिर उसके बाद 140 जाएगा। ऐसा ही नहीं है कि फटाक से ऊपर जाएगा फिर फटाक से नीचे आएगा, क्योंकि इसके अंदर मूवमेंट होता है। आरएसआई के अंदर ओवर बाइंग ओवर सेलिंग देखना पड़ता है, मैक्ड के अंदर हम लोगों को बाइंग हो रहा है सेलिंग हो रहा है वो भी देखना पड़ता है। पूरे देखने के बाद ही हम लोगों को एक फेस मिलता है कि इसके अंदर हम लोग बाइंग करें सेलिंग करें। आपको कैसा करना है समझ में नहीं आ रहा है तो मैं आगे चल के आप लोगों को चार्ट एनालिसिस करते हुए सिंपल वे में धीरे से समझाऊंगा, आप समझ जाइए। वो वीडियो को स्किप मत करिए, आप लोग अच्छा सा अच्छा इन्फॉर्मेशन एंड अच्छा सा अच्छा स्टॉक लर्निंग मिस करेंगे दोस्तों। देखिए इसके अंदर मूवमेंट पे बात करूंगा मैं 105.50 पैसा एंड 102.70 पैसा। अब ये 90 के लेवल के नज़दीक भी जा रहा है तो आप फिक्र मत करिए, डरिए मत, पैनिक मत होइए, क्योंकि ऑपरेटर्स का गेम ही यही होता है कि डेवलपर क्वांटिटी में जिधर भी ज़्यादातर लोग बाइंग करने लगते हैं, कौन से लेवल पे बाइंग करने लगते हैं, नीचे जाते हुए एग्जिट होने लगते हैं, तो वो लोग खुश होते हैं। खुश होकर फिर स्टॉक को एक ही दम 110, 105, 120 लेवल लेके जाते हैं। हम लोग सोचते हैं कि अरे यार रुकना चाहिए था, इधर एग्जिट करना नहीं चाहिए था। वैसी गलती आप मत करिए दोस्तों। इसके लिए मैं हूं दोस्तों आपका दोस्त मोहम्मद सोहेल। चलिए मैं आगे बढ़ जाता हूं चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों देखिए कैंडल चार्ट तो सबको पता होता है, आरएसआई ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है, न्यू ट्रेडर्स को, और मैक्ड भी पता नहीं है। देखिए आपको आरएसआई पता है, मैक्ड पता है तो ठीक है दोस्तों, अगर आपको पता नहीं है तो सुन लीजिए, और आपको पता है तो मैं सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ आप लोगों को समझ में आ जाएगा। आरएसआई दोस्तों इसके अंदर हम लोगों को ओवर बाइंग हो रहा है, ओवर सेलिंग हो रहा है, इसका इंडिकेट करता है दोस्तों, और मैक्ड हम लोगों को बाइंग का सेलिंग का सिग्नल देता है। चलिए अब मैं आगे बढ़ जाता हूँ, आप लोगों को बता दिया हूँ कि आरएसआई किसे कहते हैं, मैक्ड किसे कहते हैं। चलिए मैं चार्ट एनालिसिस में आगे बढ़ जाता हूं दोस्तों, और आप लोगों को एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं कि इसके अंदर ये बॉटम है दोस्तों, ये हम लोगों को अपर साइड है। अब इसके अंदर जो बीच में मूवमेंट चलता है इसको एवरेज मूवमेंट कहते हैं, ये मेरे हिसाब से आप लोगों को बता दे रहा हूँ। और इसे पूरा लेवल के नीचे गया तो इधर हम लोग बॉटम फिशिंग कर सकते हैं, यानी इधर हम लोग बाइंग कर सकते हैं। देखिए इधर बाइंग करने के बाद भी ये देखिए ऊपर लेवल पे नहीं गया है, मिड रेंज में चलते हुए फिर से वही बॉटम को टच करा है, फिर से भी हम लोग स्टॉक को इधर बाइंग कर सकते हैं। देखिए इसके अंदर आरएसआई में तो दोस्तों same over buying over selling होता है, चार्ट के अंदर ही हम लोगों को डिफरेंस देखने को मिलता है। अगर ये 110 भी गया, 120 गया तो भी ऊपर जाते हुए दिखेगा, फिर 105 आता हुआ तो मिड रेंज, फिर 100 गया तो फिर बॉटम को जाते हुए दिखेगा दोस्तों।
सेम लेवल्स बनेंगे, सेम टारगेट्स होंगे दोस्तों, कुछ भी फ़र्क नहीं होगा। अगर आप सोचना चाहते हैं कुछ न्यूज़ आ गया है बैड न्यूज़, कुछ न्यूज़ आ गया है गुड न्यूज़, उसके वजह से स्टॉक ऊपर नहीं नीचे नहीं होता है दोस्तों। इसके अंदर ओवर बाइंग के कारण, ओवर सेलिंग के कारण ही ऊपर नीचे होता है, प्राइस फ्लक्चुएट होता है, प्राइस एक्शन चेंज होता है। बस न्यूज़ कई के लिए रहता है दोस्तों। अगर आप आज के दिन स्टॉक गिराना चाहते हैं तो बैड न्यूज़, स्टॉक उठाना चाहते हैं तो गुड न्यूज़। असल वो न्यूज़ है नहीं है आप लोगों को पता है नहीं पता, मुझे पता है नहीं पता है, बस टीवी वाले बोल देते हैं एडवर्टाइजमेंट के लिए, उसके लिए, इसके लिए पूरा हम लोगों को नीचे ऊपर कर देते हैं। वो न्यूज़ सुन के ही ज़्यादातर लोग प्री मार्केट के अंदर ही उसको बाइंग या सेलिंग का पोजीशन लेके बैठ जाते हैं। फिर देखते हैं कि स्टॉक रिवर्स जाता है। बैड न्यूज़ आएगा तो स्टॉक नीचे जाएगा, गुड न्यूज़ आएगा तो ऊपर जाएगा, उतना ही फ़र्क है दोस्तों। पर हम लोगों को एग्जिट होना नहीं चाहिए, लेवल्स को एवरेज करते हुए चलना चाहिए, हम लोगों को प्राइस एक्शन पे डिपेंड करते हुए। अब आप लोगों को मैं मूवमेंट बता दूंगा, देख लीजिए इसके अंदर ये वाला मूवमेंट पकड़िए और ये वाला मूवमेंट पकड़िए। आप लोगों को मैं स्टॉक लर्निंग दे रहा हूँ दोस्तों, उसके लिए आप लोगों को पूरा समझा दे रहा हूँ। और इसके अंदर ये वाला मूवमेंट पकड़िए जो स्क्वायर में दे रहा हूँ, इस पर ज़्यादा फोकस करिए दोस्तों, इस पर ज़्यादा फोकस करिए। ये वाला बस आप लोगों को लर्निंग के लिए दे रहा हूँ। दस सेकेंड में खामोश बैठ जाता हूँ, आप समझिए कि इसके अंदर तीनों में क्या क्या डिफरेंस है। तो मैं खामोश हो जाता हूँ दोस्तों, खामोश। चलिए मैं आ गया हूं दोस्तों, आपका दोस्त। चलिए पूरा मेट देता हूं। चलिए पूरा क्लियर है दोस्तों, क्लियर कट विजन है आप लोगों के लिए। देखिए इसके अंदर जब स्टॉक नीचे जाता हुआ दिखा, जो लोग नीचे बॉटम पे भी जाते हुए दिखे, इधर ओवर बाइंग हो रहा था पर स्टॉक के अंदर गिरावट। देखिए दोस्तों ओवर बाइंग हो रहा था फिर भी स्टॉक के अंदर गिरावट। अब ये सोच रहे होंगे कि ये नीचे जा रहा है तो सेलिंग हो रहा है, वो कैंडल चार्ट के हिसाब से है दोस्तों। पर इधर जो लोग ओवर बाइंग कर रहे हैं, ओवर बाइंग हो रहे हैं, उन लोगों का लेवल आप देख सकते हैं किधर एग्जिट हो चुके हैं वो लोग। देखिए दोस्तों समझिए, कभी भी नीचे जाता हुआ दिखा, एवरेज लेवल पे दिखा तो बाइंग कर लीजिए आप आरएसआई में देख के। मैं सिंपल वे समझा रहा हूँ, बाइंग कर लीजिए। उसके बाद आप लोग स्टॉक नीचे जाता हो तो पैनिक मत होइए, बॉटम में आप लोग फिर से बाइंग कर सकते हैं। फिर एवरेज मूवमेंट चला है तो जो बॉटम में बाई करें उधर उसको इधर सेल कर दीजिए, पर इधर जो आप एवरेज में लिए हैं उसको सेल मत करिए। एवरेज में जो लेते हैं हम लोग अपर साइड में सेल करेंगे, जो बॉटम में लेते हैं वो मिड रेंज में सेल करेंगे दोस्तों। देखिए इस पर सिंपल है आप लोगों को। देखिए स्टॉक मिड रेंज में जा रहा है, नीचे जाता हुआ दिखा हम लोग को रेड सिग्नल मिलेगा, ऊपर जाता हुआ तो हम लोगों को ग्रीन सिग्नल मिलेगा। एक दिन पहले ही हम लोगों को समझ में आ जाएगा कि इसके अंदर बाइंग हो रहा है, सेलिंग हो रहा है। सिंपल वे है दोस्तों कैंडल चार्ट को समझने का। ये ज़्यादातर लोग इंट्राडे के अंदर टाइम नहीं दे पाते हैं कैंडल चार्ट देखने के लिए, बस प्राइस को देखते हैं, कुछ ना कुछ न्यूज़ देखते हैं, बस उस पर डिपेंड करके चलते हैं, फिर लास्ट में लॉस में ही स्टॉक मार्केट से एग्जिट हो जाते हैं। इसके लिए आप लोगों को मैं अच्छे से अच्छे levels and simple chart analysis बताता हूं, क्योंकि आप भी इसके अंदर अच्छा से अच्छा मास्टरी करें।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, जाइए लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों अब आप क्या करिए, इस टारगेट्स का जो मैं लेके आया हूँ 27 मंडे जुलाई 2020 के लिए स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, वरना पेपर वर्क करना चाहते हैं तो भी पेपर वर्क करिए। देखिए कि मंडे के दिन ये वाले बाइंग पोजीशन बना तो सेलिंग पोजीशन बना तो टारगेट अचीव हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, अचीव हो रहे हैं तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, स्टॉप लॉस भी अचीव हो रहा है तो कितना नुकसान हो रहा है, आपको समझ में आ जाएगा दोस्तों।